हाई फ्रेंड्स मिया गांशा सर्माजी की विदा कांशा मैं आपका स्वागत करती हूँ मद्यपिदेश आंगनवारी महला सुपरवाइजर का प्रेक्टिस सेट दो करने वाले हैं इसका एक सेट करवा चुकी हूँ वहाँ सारी सीरीज सुपरवाइजर के लिए मेरे चैनल पर चल रही हैं mcq 3000 प्रश्णों का है वन लाइनर है theory के लिए m class है m-series नाम से चल रही है और ये प्रेक्टिस सेट निकाली हूँ practice करने के लिए इसमें हम जो अलग-अलग state में exam आय हुए है अलग-अलग state में question पूछे गए है वो हम इसमें करने वाले है एक सट इसका करवा चुकी हूँ आपको प्लेलिस्ट में आपको description box और comment box में डाल दूँगी तो आप वहां से इसकी पूरी जो है प्लेलिस्ट देख सकते है न्यूए चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा notification जल्दी आपको देखने को मिलेगा देखिए order pass हो गया है यह बिल्कुल बात नहीं है कि notification नहीं आएगा आपका exam होना ही है आंगानवाडी के लिए रिक्त पदों की जानकारी व्यापम तक पहुँच गई आप देख रहे होंगे वियापम का कोई भी exam नहीं आया है कल व्यापम की new site जो है वो update हुई है जो site को उसमें update किया है तो हो सकता है कल में परसो में आपको इसका notification वर्ग दो का notification देखने को मिल जाए दो चार दिन में आ जाता है अगर notification आपका तो आपका जो exam है वो October November तक कंड़क्ट हो जाएगा आचार सहीता में exam आने के possibility नहीं होती है लेकिन exam हो जाता है तो यह यह नहीं बोल सकते कि आचार सहीता में exam नहीं होता है अगर अगर यह थोड़ा से डेले होता है notification तो आएग का क्या कारण होता है ऐसी माता जो अभी जोने recently एक बच्चे को जन्व दिया है और उनके इस तनों में गांट हो जाती है तो वो गांट बनने का कारण क्या है बच्चों का जरूष से ज़दा दूद बनना मतलब बच्चों की जरूष से ज़दा मतलब जितना बच्चे को आवशकता है उससे ज़्यादा गर दूद बनता है और वो बच्चे को नहीं फीट करा पाती है बच्चे को नहीं पिला पाती है तो उसके कारण भी गांट बन जाती है दूसरा है इस तन पर बच्चों की गलत पकड़ के कारण गलत जगे से पकड़ लिया है तेज पकड़ ल मतलब जीरो से छे महा से कम आयू के सिसु को उपरी आहार की अनुशंशा दी जाती है, यदि बैसे तो जीरो से छे महा के जो बच्चे होते हैं, उनको मा के दूथ के अलावा कोई भी दूसरे चीज नहीं दी जाती है, लेकिन एक ICMR की रिपोर्ट आई ती 2020 ये बताया गया था कि चार से महा से भी अगर प्लस बच्चे होंगे तो उनको भी उपरी आहार देना स्राट कर दिया जाता है, पूरक आहार इसको बोलते हैं, लेकिन अगर उनको चार से छे महा के बच्चे हैं, उनको भी उपरी आहार कि अनुसंसा क्यों की जाती है, कि किन कंडिशन में उपरी आहार की संगया दी जाती है, पहला कारण है, यदि सिसू की मां की मित्ति हो जाती है, तो ये भी एक कारण, यगर सिसू जो बच्चा है, उसकी मां की मित्ति हो जाती है, तो उसको उपरी आहार दिया जाता है, description box में आपको मेरे whatsapp, telegram, facebook, twitter का link मिल जाएगा आप उसको join कर लीजेगा बहुती सांदार आपको question मिलते रहेंगे इसके अलाबा अगर आप हमारे महिला supervisor के notes देना चाहते हैं बहुती सांदार महिला supervisor के notes आपको प्लब्द कराने वाली हुम है और बहुत सारे लोगों ने अपना notes book भी कर दिया है और अपनी पढ़ाई भी करने लगे हैं वो देखिए एक सबसे main चीज़ यह है कि जो व्यापम का exam होता है न हो अलग-अलग shift में होता है अगर आपका अलग-अलग shift में exam हो तो एक चीज़ को आपको पचास तरीके से पढ़ना पड़ेगा पचास तरीके से question बन सकते हैं तो इसलिए हम अपने notes के साथ आपको एक online group provide कराते हैं वहाँ पे हम notes तो आपके घर पे पहुंच जाएंगे उस group में हम आपकी लगातार तयारी करवाते रहते हैं जिससे आपको महत्पून कोशन का update मिलते रहते हैं अलग-अलग प्रिशनों की बहुत सांदर सांदर प्रिशनों की तयारी होती रहती है अगला question है बाल विकास की कितनी अवस्थाएं होती है बाल विकास की अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग अवस्थाएं दी है लेकिन main जो अवस्था होती है जो बाल विकास की वो तीन अवस्थाएं जो है बताई गई है पहली होती है तीन अवस्थाएं बताई गई है पहली होती है कौन सी सैसब अवस्था दूसरी होती है बाल्य अवस्था और तीसरी कौन सी होती है किशोर अवस्था ये तीन अवस्थाएं होती है बाल विकास की कितनी अवस्थाएं होती है तीन अवस्थाएं होती है सैसव अवस्था वाल्य अवस्था और किशोर अवस्था इस प्रेकार से ये तीन अवस्थाएं होती हैं, तीन होई आपको याद रखना है, बाल विकास की कितनी अवस्थाएं होती हैं, फ्रेंड से एक मैं थियोरी क्लास लेके आऊंगी, आपको बाल विकास की अवस्थाएं होती हैं, बाल विकास किस गती में होता है, किस क्रम में ह होता है उनके अलग-अलग सिध्धान्त दिये उन सिध्धान्त को क्या कहते हैं यह सिध्धान्त किस ने दिये यह थियोरी के रूप में पढ़ाऊंगी तो आपको ज्यादा डिटेल में पढ़ने में आ जाएगा तो M9 हमारी थियोरी क्लास आएगी कल बाल विकास की एक बार विडियो जरूर देख लिएगा बाल विकास के पूरे कंसेप्ट अगर याद हो जाएंगे न आपको तो आप उनको भूल नहीं सकते हैं उन कंसेप्ट को अगर एक बार अगर आप विडियो देखनेंगे और कोई भी उस ट्राइब का कोशन आएगा तो वो आप जरूर कर पाएंगे तो याद रखेगा बाल विकास की कितनी अवस्था होती है बाल विकास की तीन अवस्था होती है सैसा वस्था जो एक से च्छे वर्ष की होती है बाले अवस्था जो की छे से बारा वर्ष की रहती है कि सोर अवस्था बारा वर्ष से अठरा वर्ष की रहती है र लोगों नी अलएग बताए हैं जैकर कि कुछ ने बाली अवस्था में ही युव में ونसेोसेbene चैया शुरो से दो साल कर दी फिर बाली अवस्था में प्रारंपिक बाली अवस्था मुद्धयतर क dönकで रचुसा फ्री प्रिकार रचुर में में सेक कर दी लिकान ब्रद्धी निगरानी रखने के कितने चरण होते हैं। ब्रद्धी निगरानी रखने के पांच चरण होते हैं। ब्रद्धी को देखना है। इसमें क्या करते हैं। हम सबसे पहले यह देखते हैं की उम्र का पता लगाते हैं। अनके बजन को हम किस तरीके से देख सकते हैं। उनका बजन कैसा है बजन बढ़तो नहीं रहा है और निसकर से निकालते हैं तो इस प्रेकार से टोटल पाथ चरण इसके ब्रद्धी निगरानी रखने के होते हैं और इसमें रेखाएं कितनी होती हैं रेखाएं इसमें चार होती हैं ब्रद्धी निगरानी वाला जो पूरा क पूरा चार्ट है व्रद्धी ने कितनी व्रद्धी पे क्या होता है यह सम्में आपको आज मैं महिला सुपरवाईजर वारे ग्रोप में अपडेट कर दूँगी अगला कुशन है ग्रोथ चार्ट में कितनी पट्टियां होती है ग्रोथ चार्ट में कितनी पट्टियां होती है दो तीन चार्ट या पांच ग्रोथ चार्ट में कितनी पट्टियां होती है होती है कि कोई भी जीव होता है एक वच्छित की ब्रद्धी को नियमित अंत्राल से अंपना उसका विश्लेशन करना व्रद निग्राणी कहलाताभाइब दो पता लगाया जन्यूतो की तो नहीं है कहीं कम्भीर बजन के तो नहीं है तो हम क्या करते है उनको ब्रधि पर निग्राणी रखते हैं इनको बजन streams कहिंपे प्रद्धी चार्ट में जो होता है तीन पट्टियां होती है और कुछ आड़ी और खड़ी लाइने भी होती है हर पर हम पता लगाते हैं जो पट्टियां होती है एक पीले रंग की पट्टी होती है एक हरे रंग की पट्टी होती है और एक नारंगी रंग की पट्टी होती है यदि पट्टी पीले रंग की होती है यदि पट्टी पीले रंग की भीतर होती है तो इसका क्या मतलब होता है क कि बच्चा कम बजन का है, मतलब बच्चक को पोशित है, यदि पीले बजन की होती है, तो क्या होता है, कि बच्चक को पोशित है, उसका कम बजन है, अगर लाल रंग की पट्टी होती है, तो क्या होता है, इसका मतलब वो गंभीर को पोशित है, गंभीर, लाल रंग की पट् तो यह आपको पता है इसके अलावा आड़ी और खड़ी लाइने भी होती है जिसके द्वारा भी आप बता सकते हैं कि जो बच्चा है वो किस तरपार से है जैसे खड़ी लाइने आ रही है ब्रद्धी चार्ट में लगातार ऊपर की और बढ़ती है तो इसका मतलब है कि बच सब्सक्राइन इसका मतलब है बच्चे का बढ़ रहा है ना घट रहा है और आरी रेखा बजन को बताती है कि किस प्रकार से उसका बजन बढ़ रहा है तो आपको याद रखना है ब्रद्धी चार्ट में जो खड़ी रेखा में बजन को और आड़ी रेखा में उम्र को परदरसित किया जाता है याद रखिएगा बजन को किसमें परदरसित किया जाता है खड़ी रेखा में और आड़ रेखा में किसको परदरसित किया जाता है उम्र को आड़ी रेखा में उम्र को परदरसित किया जाता है और खड़ी रेखा में बजन को परदरसित किया जाता है इसमें अलग-अलग रंगों की तीन पटियां होती है सबसे उपर की जो पटि होती है वो हरे रंग की होती है है हरे रंग मतलब अच्छा खासा बोशित है तो अगर बैद्धी जो रेखा है वो नीचे की तरब जोक रही है तो इसका मतलब है कि स्थिती खराब है सोच नहीं है इस्थिती है फ्रेंड्स यह मेरे महिला सुपर्वाइजर के नोट से आप देख सकते हैं बहुती सांदार सुपर डुपर इतनी सरल भासा में तयार कियेगा नोट से ही टोटल आपको यह सेवन बुकलेट मिलेंगी आप यह देख सकते हैं यह दो यह हैं बोशड इबं स्वास्त योजना इ सबसे में बात में आपको बार बार बोल रही हूं आपको एक बुक से कोई आपको ज्यादा से जदा प्रशन लगाना है क्योंकि अलग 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 सिफ्ट में अलग-अलग कोशन आएंगे आप ऑफ-लाइन एक पेपर बन ना होता तो लोग लिमिटेड जो मैंन्में कोशन लग-अलग सिफ्ट में एक्जाम होना है करी 20-25 सिफ्ट में एक्जाम होगा अलग-अलग कोशन देंगे तो आपको ज़्यादा से जदा प्रश्णों की तयारी कराना है इसलिए हमने क्या दे रहे हैं आपको एक गुरूप दे रहे हैं नोट के साथ हम आपको एक योजना आप जन्नी सुदक्षा योजना के बल कव आरम हुई इसमें सहरी महिलाओं को एक हजार रोपे ग्रामिन महिलाओं को चौदा सो रोपे यह तो ठीक ठाक है इसके अलावा डिटेल में भी इसमें बहुत सारी कोशन इसके कम पचास तरी के कोशन बने अब बजट में इसको कितना प्राबदा नहीं किया अब तक कितने लावन बित हो चोके किस मंत्रा ले दौर है तो यह सभी चीजें जो हम अपना जो वाटसएप गुरूप है उसमों आपको कवर करवा रहे हैं बहुत ज्यादा से जद्द जिससे आपकी प्रेक्ट आप पहले हमारी बोक ज और आप लोग की वीक है तो हम वीडियो में भी करवाएंगे और गुरूप में भी important question देंगे तो हर तरीकी तैयारी आपको कराई जाएगी तो आपको notes लेना है या गुरूप से जुड़ना इसके लिए आपको payment करना होगा 1399 में plus 100 इसका courier charge है कहीं भी आप रहते हो भारत में वो ये note deliver होते हैं distance के हिसाब से आपका courier charge घट बढ़ सकता है गाओ में अगर रहते हैं तो गाओ में courier charge बढ़ जाया है क्योंकि गाओ में speed post से पहुचाना पड़ता है और किसी भी जिले में रहते हैं तहसील में रहते हैं तो private courier से ये पहुच जाता है जैसे की डिट 190944 यहाँ पर आप मुझे whatsapp कर सकते हैं description box में भी आपको मेरे whatsapp group की link मिल जाएगी वहाँ से भी आप मुझे join कर सकते हैं हमारा group especially महिला supervisor के लिए ही बनाया गया है तो आप वहाँ से जोड़ सकते हैं अगला question है यदि बच्चे का बजन grow chart की नारंगी पट्टी पर आ रहा है तो बच्चा क्या हो देखो नारंगी या लाल पट्टी जो होती है खतरनाक स्थिती को बताती है मतलब बच्चा जो है बहुत जादा कम बजन का है अगर लाल रंगी पट्टी पर होती है मतलब अगर बच्चे का बजन ग्रोचा की नारंगी पट्टी पर आ रहा है तो बच्चा कैसा होगा अधिक कम बजन वाला होगा कमेंट सभी लोग जरूर किया कीजुए अपना नाम कमेंट में आता है उसे मुझी पता रहता है यह मेरे एक मेर gef वीडियोश डेखते हैं fordi रही आनसले क्याई पॉस हादä है खड़ी लाइन जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया है खड़ी लाइन जो है वो बच्चे का बजन ब्यक्त करती है और जो आरी लाइन है वो बच्चे की उम्र ब्यक्त करती है खड़ी लाइन क्या ब्यक्त करती है और जो आड़ी लाइन है वो क्या करती है खड़ी लेखा में बजन को और आड़ी लेखा में उम्र को परदर्सित किया जाता है तो याद रखना खड़ी लाइन क्या परदर्सित करती है बच्चे का बजन और आड़ी लाइन क्या करती है उम्र को करती है गरोज चार्ट में आरी लाइन किसको बताती है आरी लाइन उम्र को बताती है आरी लाइन उम्र को बताती है और हडी लाइन बजन को बताती है यह आप याद रखना अगला है बच्चे में ब्रद्धी सीधी रेखा है अगर सीधी रेखा वे बिल्कुल ना कुछ बढ़ रहा है ना कुछ हो रहा है और सीधी रेखा गई तो इसका मतलब है कि बिच्चे का जो बजन है वो इस्थेर है ना आगे बढ़ रहा है मतलब एक जगे पर ही मतलब एक ही जगे पर टुका हुआ है बजन बढ़ रहा है मतब बजन इस थे रहे मतब बजन इस थे आयोग तो बढ़ रहे है लेकिन बजन बिलकुल वैसा कई वैसा है बजन नहीं बढ़ रहा है तो उसको क्या बोलते हैं सीधी रेखा को बताता है अगला है सादी बहुत ही ज़्यादा important question है important है कि ये तो आना ही है क्या पता आपकी सिप्ट में ही पहुंच जाए अगर ये question आपको लगाना हो और आप exam दे रहे हैं तो आपको इसमें से कौन सा question लगा के आएंगे सोची आप साधरन जनम के समय बच्चे का बजन एवं लंबाई कितनी होनी चाहिए 3 kg 50 cm से अदिक 2 kg 42 cm से अदिक 4 kg 62 cm से अदिक या उप्रुक्त सबी ये आपको बताना है कि कितना बजन जो होना चाहिए एक बच्चे का जो ओसत लंबाई कितनी है यह इंच में भी पूछा जा सकता है पहले मैं आपको इंच में बता देती हूँ जणम के समय जो बच्चे की ओसत लंबाई है वो 14 से 20 इंच होना चाहिए 14 से 20 इंच होना चाहिए और जो क्या बोलते हैं लंबाई है वो 36 सेंटिमीटर से 50 सेंटिमीटर के something होना चाहिए ये इतनी उचाई होनी चाहिए मतलब लंबाई होना चाहिए और जो बजन है बजन कितना होना चाहिए धाई से साड़े तीन किलो के बीच अगर किलो की बात करें तो धाई से साड़े तीन किलो का बजन जो होता है बच्चे का ठीक होता है और जो लंबाई होती है वो 50 सेंटी अब आपको यह बताना है कि अब यहां पे अगर आप बात करें तो यहां पे आपको कौन सा उप्सन बैस्ट लग रहा है तना मैं बता चुकी हूँ तीन किलोग्राम पचास सेंटिमीटर से अधिक बजन बच्चे का बजन होना चाहिए यह आप लिख लो एक और एक बार इंचो में भी लिख लो कि अगर बजन आपसे पॉंड में पूछें तो कितना होगा यह तीन किलोग्राम है और पॉंड में पूछें तो सावे 5 से 9.5 साड़े 5 से 9.5 पॉंड यह पॉंड में होना चाहिए और जो अगर आपसे पूछें कि बजन किलोग्राम में कितना होना चाहिए तो से साड़े 3 या फाऊच इस थरह से पॉंड में होना चाहिए और बलंग होना चाहिए और इंच में जो लंबाई है वह होना चाहिए उन्नी से 22 इंच इतनाenne चाहिए इमपॉट्ट ब। फूट्ध से नम जा इनिए और न होना जांड यहाद से यहां पर यहां पर पूचछ को पूच लें के जनम के समय सिसू का नॉर्मल वेट कितना होना चाहिए तो आपको याद रखना है कि 10.3.5-100.5 kg का वेट होना चाहिए और 80% बच्चों का बेट यही होता है, अगर वो अच्छी स्वास्त बच्चे होते हैं, तो धाई से साड़े तीन किलो के बीच बच्चे का बजन होना चाहिए, तो यह बहुत अच्छे से याद है, जो मेरा गुरूप मिला होगा आपको मेरे नोट के साथ, आज इससे अगला कुशन है, एक वरस के बच्चे का बजन होना चाहिए, जन्म के समय के बजन का तीन होना जन्म के समय के बजन का चार गुना जन्म के समय के बजन का दो गुना या कोई नहीं तो कितना होना चाहिए अगर जैको अभी हमने जन्म के समय के बच्चे का पढ़ा था कि अगर हम औसत पूछें कि अगर हम तीन किलो तीन किलो अगर बच्चे का बजन है तीन किलो तो इसका होना चाहिए तेगुना मतलब तीन तरका नो मतलब नो तो मिनिमम होना चाहिए तीन से जादा ही होता है बजन तीन साड़े तीन किलो है ना तो अगर ये तो नो से दस 210 किलो एक साल के बच्चे का बजन होना चाहिए यह ओसत है लेकिन यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं कोशन में कि जन्म के समय का 3 गोना बजन का 4 गोना यह 2 गोना तो यह याद रखना है आपको कि जन्म के समय के बजन का 3 गोना एक वर्स के बच्चे का बजन कितना होना चाहिए जन्म के समय के बजन का 3 गोना होना चाहिए यूनी एक और कोशन आता है यह यूनी सेफ है जिसकी स्थापना यह बच्चों के लिए काम करती है यूनी सेफ की स्थापना 1946 नो होई थी कमेंट में बताईएगा कि यूनी सेफ का मुख्याले का है ये पूछ सकते हैं आप से तो ये जो UNICEF की UNICEF ने बताया था कि एक साल के लड़के का बजन दस दसं मलब दो kilo और लड़की का बजन साड़े नो किलो होना चाहिए ये UNICEF की रिपोर्ट है ये भी पूछ सकते हैं आप से कि Unisave की अनुसा लड़के का बजन कितना होना ची है और लड़की का बजन कितना होना ची ведь लड़के का बजन 10.99 लड़की का बजन साड़े 9.99 होना चाहिए यह बजन वाला आज सकते पूच सकते हैं लगला हगला है शेयर सी के बच्छे आधर्स उचाई निकालने का सूत्र जन्म के समय की लंबाई से 27 प्लस सेंटीमीटर जन्म के समय की लंबाई से 30 प्लस सेंटीमीटर जन्म के समय की लंबाई से 40 प्लस सेंटीमीटर तो कितना हो जाएगा एक साल का बच्चे का बजन हो जाता है लगभग वसत 9-10 किलो अगर हमें उचाई पड़ी थी 50 cm पड़ी थी यहाँ पे बोल रहे हैं किया कितना हो जाएगा तो सत्ताई जनम के समय जो लंबाई होगी जैसे जनम के समय लंबाई है 50 cm तो इसमें 27 और प्लस कर दो जो बच्चे की लंबाई उसके जनम में होती है जनम के समय होती है उससे 27 प्लस सेंटिमीटर बच्चे की आदर सुचाई मानी जाती है जीरो से एक वर्ष के बच्चे की आदर सुचाई कितने मानी जाती है तो जन्म के समय की लंबाई की 27 प्लस सेंटीमीटर जो है वो लंबाई मानी जाती है फ्रेंस किस किस टॉपिक में आप लोगों को दिक्कत आ रही है ये भी आप मुझे वाट्सप पर जरूर बताईएगा कि जिसमें आपको ज़्यादा दिक्कत आ रही हो टॉपिक पर तो अपन और प्रबंदन का भी मेरे पास एक मैसेज आयता है कि मैनेजमेंट करवा दीजिए मैट के कोशन आपके आठ ही आएंगे यह ना तो इसमें दो-तिन कोशन ऐसे रहेंगे जो नौम बर्वल रहेंगे जो हातों में ही हो जाते हैं वो जो में जो टॉपिक हैं उससे प्रेश्ण इंपॉर्टेंट मैं आपको करवा दूंगी बाकी कम्पूटर और मैनेजमेंट क कमी आते हैं तो वो जो में में कोश्चन है वो भी मैं आपको वीडियो के माद्य हमसे कवर करवा दूंगी जीरो से एक वर्ष के बच्चे की आदर सूचाही निकालने आदर सूचे कित्यों जित्ती भी जन्म के समय होगी उसका 27 प्लस 27 प्लस कर दो उसमें तो मतलब वो आपकी जन्म की 27 प्लस ही होती है जन्म के समय की लंबाई में 27 प्लस कर दो जो भी जन्म के समय लंबाई पच्चास हो तो उसमें 27 प्लस कर दो ये इसका सूतर होता है तो आपको ये सूतर ही याद रखना है एक और आता है कि एक वर्ष का जो 27 इंच जन्म के समय की लंबाई 24 से 27 इंच होती है यह इंच में है यह हमने कायमे की थी सेंटीमिटर में की जितनी भी जन्म के समय लंबाई होगी उसमें अगर हम 27 प्लस कर देंगे तो हमारी सेंटीमिटर में लंबाई उचाई निकले आएगी और अगर इंच में करेंगे तो 24 से 27 इंच जो होती है वो आदर्स उचाई होती है अगला कोशन कमेंट जरू कीज़ेगा सभी लोग और सब्सक्राइब भी कीज़ेगा और अपने फ्रेंड्स में सेर कीज़ेगा और नोट्स पचेस करके गुरूप में भी जरूर जुड़िएगा यदि किसोर बालिका का BMI 18.5 से कम है तो किसोर बालिका की उचाई के अनुपात में बजन कितना होगा क्या बोल रहे हैं यदि किसोरी बालिका का BMI 18.5 से कम है तो किसोरी बालिका का उचाई के अनुपात में बजन क्या होगा कोपोषित सामाने से अधिक बजन अत्यदिक बजन या सामाने बजन BMI साड़े अठरा से कम है तो क्या होगा तो ये कोपोषित की स्थित्य हो जाईगी यदि एक कसोरी वाली का है कसोरी वाली का मतलब 16 से अठरा की है और अगर उसका BMI साड़े अठरा है तो उसको जो है कम बजन के रूप में बढ़नित किया गया है साड़े अठरा से कम है अगर और साड़े अठरा से 24.9 के बीच है साड़े अठरा से अगर 24.9 के बीच है 24.9 के बीच है तो वो क्या हो जाएगा? स्वस्त हो जाएगा मुझे बच्ची होगी वो स्वस्थ होगी लेकिन अगर BMI 18.5 से कम है तो क्या हो जाएगा वो को पोशन की सेड़ी में आ जाएगी बहुत ही सांदर पोशन मैंने आज आपको करवाए है ये मेरा WhatsApp नंबर है चैनल को सबस्क्राइब कीजिगा इंस्टा पर फॉलू कीजिगा टेलीग्राम गुरूप की लिंक मिल जाएगी कल हम प्रैक्टिस सेट 3 करेंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से और सब्सक्राइब जरू कीजिगा ओके फैंस देंक यू